Hey hello guys, welcome back to online Shikshan. So friends, ये हमारी है विज्ञान की क्लास और आज हम डिस्कस करने वाले हैं अपने सिलेबस की लास्ट यूनिट विज्ञान की, जिसका नाम है पदार्थ एवं उसकी अवस्थाएँ। दोस्तों ये सिक्स्थ यूनिट है और लास्ट है। इससे पहले की पांचों यूनिट हम बिल्कुल डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, जैसा कि आपको इस इमेज से क्लियर होगा, हम आज पढ़ेंगे पदार्थ क्या है, पूरा डिटेल में जानेंगे इसके बारे में, फिर उसके बाद उसकी अवस्थाएं कौन-कौन सी होती है। तो चलिए बिना देरी किए करते हैं शुरुआत। सबसे पहले जानेंगे पदार्थ किसे कहते हैं। सो दोस्तों, पदार्थ को इंग्लिश में कहते हैं मैटर, यानी मैटर मीन्स पदार्थ, ठीक है। पदार्थ को इंग्लिश में कहते हैं हम मैटर। और क्या होता है अगर इसका पूरा अच्छे से जानना है तो देखिए कि दुनिया की कोई भी वस्तु जो स्थान घेरती है उसका द्रव्यमान यानी मास होता है, और जो अपनी संरचना में परिवर्तन का विरोध करती है उसे पदार्थ कहते हैं। यानी कोई भी वस्तु जो स्थान घेरती हो और जिसका द्रव्यमान हो उसी को हम पदार्थ कह सकते हैं, चाहे वो कोई भी वस्तु हो। अगर पदार्थ को आम परिभाषा में देखें कि क्या होता है, कुछ भी जिसका कुछ न कुछ वजन यानी मास हो और कुछ न कुछ जगह घेरती हो उसे ही हम पदार्थ कहते हैं। उदाहरण के लिए जल, हवा, बालू इत्यादि, ये सभी क्या होते हैं, मैटर होते हैं यानी पदार्थ होते हैं। तो दोस्तों लास्ट तक बने रहिए, बहुत मजा आने वाला है आज की क्लास में। तो क्या डिस्कस किया हमने, पदार्थ क्या होता है, कोई भी वस्तु जो स्थान घेरती हो और जिसका द्रव्यमान हो उसे ही हम पदार्थ कहते हैं। तो चलिए जब हम पदार्थ की बात कर ही रहे हैं तो पह उसके वर्गीकरण करने से पहले, उसके टाइप्स जानने से पहले हम ये जान लेते हैं कि कौन-कौन सी विशेषताएं होती है पदार्थ के कणों की। ठीक है दोस्तों, सब सबसे पहली विशेषता है कि पदार्थ के कण बहुत ही छोटे होते हैं। ये बहुत छोटे-छोटे कणों से मिलकर बनता है कोई भी मैटर या पदार्थ। ठीक है, पदार्थ के कणों के बीच स्थान होता है, यानी कुछ ना कुछ जगह उनके बीच में बाकी होती है, और पदार्थ के कण निरंतर घूमते रहते हैं। पदार्थ के कण एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। तो दोस्तों ये कुछ विशेषताएं थी पदार्थ के बारे में। तो चलिए हमने जान लिया पदार्थ क्या होता है। अब डिस्कस करेंगे कि पदार्थ को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है। सो दोस्तों पदार्थ को दो भागों में वर्गीकृत किया गया है। पहला है भौतिक संरचना के आधार पर और दूसरा है रासायनिक संरचना के आधार पर। ठीक है दोस्तों, भौतिक संरचना के आधार पर पदार्थों को चार भागों में विभाजित किया है, ठोस, द्रव, गैस और प्लाज्मा। हालांकि हमारे सिलेबस में ठोस, द्रव और गैस की ही बात की जाती है, तो चलिए हम फिर भी जानेंगे सब चीज़ों के बारे में। उसके बाद आता है रासायनिक संरचना के आधार पर, इसको तत्व, यौगिक और मिश्रण इन भागों में विभाजित किया गया है। तो सबसे पहले हम जानेंगे भौतिक संरचना के आधार पर एक एक कर सभी के बारे में। So according to our syllabus, भौतिक वर्गीकरण तीन प्रकार से किया गया है, ठोस यानी सॉलिड, लिक्विड और गैस। ठोस, द्रव, गैस, ठीक है, सॉलिड, लिक्विड, गैस याद हुआ आपको। पदार्थ को भौतिक वर्गीकरण के आधार पर तीन भागों में विभाजित किया गया है, ठोस, द्रव और गैस। कोई परेशानी नहीं है ना? चले आगे चलते हैं और जानते हैं इनके बारे में। और अगर है भी परेशानी तो मैं क्लियर करती हूँ। हमने क्या बात की, पदार्थ की अवस्था है भौतिक अवस्था के आधार पर, ठीक है दोस्तों। इस इमेज के थ्रू हम क्लियर करेंगे कौन कौन सी अवस्थाएं हैं। तो सबसे पहले आपको दिख रही है गैस, ठोस और द्रव। इनके बीच में ये आपको कुछ वर्ड्स या फिर आप कह लीजिए कुछ कीज लिखी दिख रही है, इनके बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे। अभी पहले हम यही जानेंगे कि ठोस, द्रव और गैस किस तरह से वर्गीकृत किया गया है इनको और इनकी क्या-क्या विशेषताएं होती है। दोस्तों ये सब आपके सामने है अणुओं की स्थिति ठोस, द्रव और गैस पदार्थों की, ठीक है। अभी आपको टेंशन नहीं लेनी है क्या चीज है, अभी आपको सिर्फ देखना है और समझना है। चलिए अब बताती हूँ आपको। सबसे पहले हमने क्या पकड़ा, ठोस अवस्था वाले पदार्थ, ठीक है। ठोस, गैस और द्रव तीन अवस्था में डिवाइड किया गया है। सबसे पहले जानेंगे ठोस अवस्था के बारे में। ठोस अवस्था या ठोस पदार्थों में पदार्थ के अणु बहुत पास-पास होते हैं। ये देखिए आप इस इमेज में, इसमें ये क्या है, ये जो छोटी-छोटी बॉल के जैसे आकार की आपको दिख रही है, ये क्या होते हैं, ये सब होते हैं अणु, एटम, ठीक है। ये क्या है, बहुत पास-पास है, इनके बीच में आपस में डिफरेंस बहुत कम है, सब के सब बहुत पास-पास बिल्कुल सटे हुए हैं एक दूसरे से। तो हमने क्या जाना कि ठोस जो वस्तुएं होती है, पदार्थ होते हैं, उनके अणु बहुत नजदीक होते हैं, बहुत पास होते हैं। इनमें आपसी आकर्षण बहुत बल बहुत अधिक होता है, तभी तो ये पास-पास चिपके रहते हैं, क्योंकि इनमें आपसी आकर्षण बल बहुत अधिक होता है और यही आकर्षण बल इन्हें आपस में बांधे रखता है, ठीक है दोस्तों। ये बात की हमने ठोस अवस्था की। क्या है ठोस अवस्था? ठोस पदार्थों के में क्या होता है, पदार्थों के अणु बहुत पास-पास होते हैं, इनमें आपसी आकर्षण बल बहुत अधिक होता है और यही आकर्षण बल इन्हें आपस में बांधे रखता है। ये तो हो गई ठोस अवस्था के पदार्थों की बात। अब जानेंगे इनकी विशेषता के बारे में। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, बहुत ध्यान से पढ़िएगा, आपके एग्जाम में आता ही आता है ये टॉपिक, ठीक है। अब बात करेंगे ठोस पदार्थों की विशेषता की। सबसे पहली है ठोस दृढ़ होते हैं यानी मजबूत होते हैं, अर्थात ये अपने आकार को बनाए रखते हैं, अपना आकार जैसा इन्हें आकार दे दिया जाता है उसी में बने रहते हैं और ये बहुत ही दृढ़ होते हैं। ठोस यानी बहुत दृढ़, मजबूत काफी। ठोस का आकार एवं आयतन क्या होता है, निश्चित होता है, ठीक है दोस्तों। आकार और आयतन निश्चित होते हैं और अपने आकार में बने रहते हैं और दृढ़ होते हैं। ये तो बात की हमने विशेषता की। अब आपको उदाहरण से और ज्यादा क्लियर हो जाएगा। ठोस पदार्थों के कुछ उदाहरण आपके सामने हैं, जैसे पत्थर, ईंट, बर्फ आदि।
ये सभी क्या होते हैं? ठोस पदार्थ होते हैं। जैसे आप इसमें देख रहे हैं तो ये ठोस के अणु की आपके सामने इमेज है कि ये कितने पास पास होते हैं, बिल्कुल एक दूसरे को चिपके हुए। इसीलिए क्या होता है, इनका आकार निश्चित होता है, आयतन निश्चित होता है। आपको समझ आया? ठीक है, अब चलते हैं द्रव अवस्था पर। चलिए द्रव अवस्था की बात करें तो द्रव अवस्था में पदार्थों के अणु ठोस पदार्थों की तुलना में एक दूसरे से दूर दूर होते हैं। ये देखो आपके सामने इमेज है, उसमें क्या था, बिल्कुल सटे हुए थे। इनमें क्या है, ये आपस में मूवमेंट कर पा रहे हैं, इधर से उधर जा पा रहे हैं और एक दूसरे से थोड़ा दूर दूर है as compare to solid matters. ठीक है, आपको समझ आया इसमें देख के। इनमें आपसी आकर्षण बल ठोस की तुलना में कम होता है, होता तो है लेकिन ठोस की तुलना में कम होता है। द्रव की विशेषताएं क्या-क्या होती है? द्रव दृढ़ नहीं होते, यानी उस तरह से मजबूत नहीं होते, सॉलिड नहीं होते, द्रव दृढ़ नहीं होते। अगली विशेषता है इनका आयतन निश्चित होता है परंतु आकृति एवं आकार निश्चित नहीं होता। क्यों नहीं होता? द्रव को जिस बर्तन में रखा जाता है उसी का रूप धारण कर लेते हैं। जैसे आपने देखा होगा पानी, दूध, इनको क्या करते हैं आप किसी भी बर्तन में डालो वो उसी का आकार ले लेगा। अगर आपने एक बड़े से ग्लास में डाला तो उसी का आकार ले लिया, आपने किसी बड़े बर्तन में डाला तो उसी का आकार ले ला, ले लेता है। तो आपने क्या देखा कि इनका आयतन तो निश्चित है लेकिन आकार निश्चित नहीं है। जिसमें, जिस भी बर्तन में आप इसको डालेंगे उसी का ही रूप ले लेता है। और आपके सामने इस इमेज में क्या है, द्रव के अणु की अवस्थाएं हैं कि किस तरह से ये आपस में नज़दीक तो होते हैं लेकिन ठोस पदार्थ के जितने नज़दीक नहीं होते। इनके कुछ उदाहरण जल, दूध, तेल इत्यादि, ये सभी जितनी भी लिक्विड चीज़ें होती है वो सभी द्रव होती है। ठीक है, आपको क्लियर हुआ। अब चलिए और जानते हैं अगली अवस्था के बारे में, तीसरी गैस अवस्था। गैस अवस्था में पदार्थों के अणु अपेक्षाकृत बहुत दूर दूर होते हैं, इनमें आपसी आकर्षण बल नहीं के बराबर होता है। ये देखिए, ये क्या है, गैस के अणु हैं, ये आपस में बहुत दूर दूर रहते हैं और इनमें आकर्षण बल ना के बराबर होता है या फिर कह लीजिए नहीं होता। ठीक है, ये आपके सामने है गैस के अणु की अवस्था। अब गैस की विशेषताएं जानते हैं। इनका ना तो आयतन निश्चित होता है और ना ही आकार, जैसा कि हमने अभी नीचे इमेज में देखा। क्या देखा कि ना तो उनका आकार कोई निश्चित है और ना ही उनका आयतन। इसे जिस बर्तन में रखा जाता है उसी का रूप ले लेता है। जैसे आपने सिलेंडर देखा है, सिलेंडर में गैस भरी जाती है, वो कई प्रकार के सिलेंडर आते हैं।
ठीक है, जिस भी बर्तन में इसको डालते हैं यानी वो बर्तन बंद होना चाहिए तभी उसके अंदर रुक पाएगी गैस और वो उसी का रूप ले लेती है। इसमें सबसे अधिक संपीड्यता होती है। इसके अणु के बीच में सबसे अधिक गति और ऊर्जा होती है। ठीक है दोस्तों, ये कुछ विशेषताएं थी गैस अवस्था की। अब गैस अवस्था के उदाहरण कुछ है, जैसे धुआं, भाप, हवा, ऑक्सीजन आदि, ये सभी उदाहरण होते हैं गैस अवस्था। अब चलिए इन तीनों के बीच में कंपैरिजन करते हैं। ठीक है, आपने क्या जाना? सबसे पहले आपने पढ़ा ठोस पदार्थ। ठोस पदार्थ के अणु बहुत नजदीक होते हैं और इनका आयतन और आकार निश्चित होता है। और इनमें इन जिनके जो अणु होते हैं, जो आपके सामने ब्लू ब्लू पॉइंट्स दिख रहे हैं, ये मानो इसके अणु हैं, इनके बीच में आकर्षण बल बहुत अधिक होता है। एक क्लियर हुआ, बिल्कुल तसल्ली हुई। अब चलो द्रव पदार्थ पर। इसमें क्या है, ठोस की तुलना में जितने अणु होते हैं वो थोड़ा दूर दूर होते हैं, ठोस के जितने नजदीक नहीं होते, और इनका आकर्षण बल ठोस के मुकाबले कुछ कम होता है। ठीक है दोस्तों, इनका आकार निश्चित नहीं होता, जिस बर्तन में डाले जाते हैं उसी का रूप ले लेते हैं, लेकिन आयतन क्या होता है, निश्चित होता है। अब चलो तीसरे नंबर पर किसकी बात करेंगे, गैस पदार्थ की। ठीक है, इसमें क्या होता है कि आपने देखा ठोस और द्रव के अणु जो है थोड़ा पास पास थे, लेकिन गैस के काफी दूर है। ठीक है, तो इन्हें कह सकते हैं कि इनके बीच आकर्षण बल ना के बराबर होता है और इनके अणु बहुत दूर दूर होते हैं। ठीक है दोस्तों, और ना तो इनका आकार निश्चित होता और ना ही आयतन, जिस बर्तन में डाले जाते हैं उसी का रूप ले लेते हैं। I wish कि अब आपको तीनों के बीच डिफरेंस और इनकी जितनी भी क्वालिटीज़ है, या आप कह लीजिए इन तीनों की जितनी विशेषताएं हैं अलग-अलग, आपको बिल्कुल बहुत अच्छे से समझ आई होगी। तो चलिए अब लास्ट में एक बार क्विक रिवीजन करते हैं, हमने आज क्या सीखा। सबसे पहले हमने जाना पदार्थ क्या होता है, व्हाट इज मैटर। तो दोस्तों कोई भी वस्तु जिसका कोई ना कोई द्रव्यमान होता है और वो कोई भी स्थान घेरती है उसे ही हम पदार्थ कहते हैं। उसके बाद हमने जाना पदार्थ को कितने भागों में विभाजित किया गया है, तो दोस्तों दो भागों में विभाजित किया गया है पदार्थ को, भौतिक और रासायनिक। ठीक है, उसके बाद हमने डिस्कस किया भौतिक संरचना के आधार पर इसके प्रकार होते हैं ठोस, द्रव और गैस, जो कि हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग है। हमने इन तीनों के बारे में जाना पूरे डिटेल में। सो दोस्तों आज की वीडियो में यहीं तक रखते हैं। कल हम डिस्कस करेंगे रासायनिक संरचना के आधार पर इनका वर्गीकरण किस प्रकार किया गया है। और आपका आज का क्वेश्चन यही है कि आपको बताना है ठोस, द्रव और गैस के बीच में एक एक डिफरेंस। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आज की क्लास को यहीं पे करते हैं समाप्त। कल फिर इसी समय आपसे मुलाकात होगी।
आशा करती हूँ आपको बहुत अच्छे से सब कुछ समझ आया होगा। दोस्तों अगर कोई भी पॉइंट आपको नहीं समझ आया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख भेजिए, और अगर आपके कोई भी सुझाव है तो हमारे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। और हमारे टेलीग्राम का ग्रुप नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप उसको ज्वाइन कर लेना।
और फिर अगर आपकी कोई क्वेरी रहती है, मैं आपको अगली वीडियो में उसे ज़रूर एक्सप्लेन करूंगी। Thank you, अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए।